Next question is find interval of increase and decrease in the following cases. तो ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। सोल्यूशन फर्स्ट केस में y कितना है, x plus cos x, ये ठीक है। तो सबसे पहले तो उसका डोमेन कितना आ जाएगा इस फंक्शन का, r, ठीक है। फिर हमने डिफ्रेंशिएट किया, y dash कितना आ जाएगा, वन माइनस साइन एक्स। अब ये जो वन माइनस साइन एक्स है, this is always greater than और इक्वल्स टू ज़ीरो, प्लस जो इक्वल्स टू जीरो वाले पॉइंट्स हैं वो डिस्क्रीट पॉइंट्स होगा। ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि पूरे इंटरवल में साइन एक्स का वैल्यू वन ही आ जाए, कांस्टेंट वन हो जाए साइन एक्स, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो उसका मतलब है कि फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है। तो this implies interval of increase क्या हो गया, आर। तो इंटरवल ऑफ डिक्रीज कुछ नहीं आया, ठीक है। ये तो फर्स्ट केस, फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकेंड पार्ट में उसने वाई डैश दे रखा है, ये ठीक है। Increase and decrease of the following cases for function y is equals to f x, मतलब y के लिए इंक्रीज या डिक्रीज बताना है। तो दूसरे केस में y dash दे रखा है, x minus one, x minus two का स्क्वायर, x minus three का क्यूब, ये y dash है। तो वापस इसका भी डोमेन आर ही है, ये हो गया वन टू थ्री। तो यहाँ पॉजिटिव होगा, यहाँ नेगेटिव होगा, यहाँ नेगेटिव होगा और यहाँ पॉजिटिव हो जाएगा साइन, ठीक है। क्योंकि टू वाला जो रूट है उस पर इवन पावर है, इवन पावर है तो ये क्रॉस करते समय साइन चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो इस पूरे इंटरवल में नेगेटिव हो गया, एक जगह टू पे जीरो जरूर होगा बट उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उसके इधर उधर तो फिर भी नेगेटिव ही है, तो इवन उस पॉइंट पे भी डिक्रीज ही करेगा। तो इस वाले केस में इंटरवल ऑफ डिक्रीज क्या हो गया, one two three, and interval of increase क्या हो गया, वो हो जाएगा माइनस इन्फिनिटी से one closed, and union use करते नहीं, थ्री टू इन्फिनिटी, ये ठीक है, ये हो गया, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन क्या है, y is equal to x l n x. Third question is y is equal to x into l n x. इस वाले केस में जो डोमेन है फंक्शन का वो कितना है, आर प्लस। इस बात का मतलब क्या है कि आर प्लस के अलावा और कहीं कुछ कमेंट करने की जरूरत ही नहीं है। तो डिफ्रेंशिएट किया तो वाई डैश कितना जाएगा, एस का derivative one into l n x plus x as it is, l n x का डेरिवेटिव वन बाई एक्स, तो ये कितना आ गया l n x plus one, ठीक है। अब एल एन एक्स का वैल्यू माइनस वन कब होगा, x is equal to one by e पे। तो इस वाले केस में क्या हुआ, ये मान लिया एक्स एक्सेस है, ये ज़ीरो है। ज़ीरो के लेफ़्ट में तो डोमेन ही नहीं है तो ज़ीरो के केवल आगे आगे की बात चल रही है। और वन बाई ई पे ये ज़ीरो हो रहा है। तो फिर साइन ऑफ़ वाई डैश क्या हो जाएगा? अगर इसमें मैंने वन बाई ई रखा, तब तो एल एन एक्स का वैल्यू माइनस वन हो जाएगा, तब तो minus one plus one zero हो गया। अगर इसमें मैंने वन बाई ई से बड़ा नंबर रखा, ये ठीक है तो एल एन एक्स का वैल्यू भी बड़ा आएगा माइनस वन से। तो एक तो ये ध्यान रखने वाला चीज़ है कि माइनस वन से बड़े का मतलब माइनस टू नहीं होता है, माइनस टू तो छोटा है, माइनस वन से बड़ा मे बी माइनस हाफ़, तो अगर माइनस वन से बड़ा होगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो इधर पॉजिटिव होगा, इधर नेगेटिव होगा, ज़ीरो को तो इंक्लूड कर नहीं सकते, तो इंटरवल ऑफ़ डिक्रीज क्या हो जाएगा, नेगेटिव वाला, ज़ीरो ओपन से वन बाई ई क्लोज्ड, ये ठीक है। एंड इंटरवल ऑफ़ इंक्रीज क्या हो जाएगा, वन बाई ई से इन्फिनिटी, ये ठीक है। थर्ड पार्ट, अब फोर्थ पार्ट करना है, y is equals to x cube into e raise to power x, ठीक है। फोर्थ पार्ट क्या है, y is equals to x cube into e raise to power x, domain इसका आर है क्योंकि एक्स क्यूब पॉलिनोमियल है उसका भी डोमेन आर होगा और ई रेस टू एक्स का भी डोमेन आर होगा। तो डिफ्रेंशिएट किया तो three x square into e raise to power x, अगर एक्स क्यूब को डिफ्रेंशिएट किया ई रेस टू एक्स का derivative e raise to power x, तो ये आ जाएगा x square e raise to power x into x plus three, ये ठीक है। अब अगर साइन की बात करें तो ये जीरो कहाँ पे होगा, जीरो पे, e raise to power x कहीं पे भी जीरो नहीं होगा, और एक्स प्लस थ्री जीरो कहाँ पे होगा, माइनस थ्री पे। जीरो के इधर पॉजिटिव, जीरो के करस्पॉन्डिंग ये फिर इवन रूट आ गया तो इस पर फिर साइन चेंज नहीं होगा, तो इधर पॉजिटिव ही रहेगा, इधर नेगेटिव आएगा। तो जीरो पे वाई डैश जीरो तो हुआ, बट उसके इधर उधर पॉजिटिव है तो जीरो पे भी फंक्शन इंक्रीज ही करेगा। तो इस वाले केस में इंटरवल और डिक्रीज क्या हो जाएगा, माइनस इन्फिनिटी से minus three closed, and interval of increase क्या हो जाएगा, माइनस थ्री क्लोज्ड से इन्फिनिटी, ठीक। बीच में एक जगह पे जीरो हो रहा है बट उस पॉइंट पे भी इंक्रीज ही कर रहा है कि उसके आगे भी ग्राफ ऊपर होगा, उसके पहले ग्राफ नीचे होगा, तो इंक्रीज उस पॉइंट पे भी कर रहा है, ठीक है। Fourth part and fifth part, fifth part जो है वो थोड़ा ट्रिकी है, तो प्रोसीजर नहीं है बस और कुछ नहीं। अगर डिफ्रेंशिएट किया इसमें तो एफ डैश एक्स कितना आ जाएगा, ये ट्वेंटी वन है, तो अगर इसको डिफ्रेंशिएट किया तो twenty one twenty one cancel हो जाएगा, तो x raise power twenty minus x raise to power seventeen plus x raise to power twelve minus x raise to power seven plus x square minus x plus one ये आ जाएगा, ठीक है। डोमेन ऑफ कोर्स इसका भी आ रहा है।
ठीक है, अब तुम इसको ऐसे देखो कि एनालिसिस के लिए हमने इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर लिया, ज़ीरो से ज़ीरो और वन के अराउंड ब्रेक कर लिया। ठीक है, वन के आगे क्या होगा कि x की सारी पावर जो है, x की सारी पावर जितनी भी यहाँ पे लिखे हुए हैं सब पॉजिटिव होगा, ये ठीक है, और जिस x का पावर बढ़ा है उसका वैल्यू बढ़ाएगा। ठीक है, तो केस वन में हमने क्या बोला कि अगर x one से बढ़ाए, ठीक है, तब तो जो हमारा एफ डैश एक्स आ गया x raise to power twenty minus x raise to power seventeen plus x raise to power twelve minus x raise to power seven plus x square minus x plus one. इसमें क्या हो गया कि जो अगर x one से बढ़ाए तो x का ये भी टर्म पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, और जिसमें पावर बढ़ा है उसमें वैल्यू बढ़ाएगा। तो मतलब अगर मैं इन दोनों की बात करूं तो x raise to power twenty और x raise to power seventeen में किसका पावर बढ़ा है, ये ठीक है ट्वेंटी का बढ़ा है तो ट्वेंटी का वैल्यू ज़्यादा है, तो उसका मतलब क्या है कि minus x raise to power seventy भले ही लिखा हो बट ये पॉजिटिव आएगा। ऐसे इन दोनों में ट्वेल्व और सेवन में ट्वेल्व बढ़ा है तो फिर ये भी पॉजिटिव रहेगा, ऐसे ये भी पॉजिटिव रहेगा और वन तो पॉजिटिव है ही, तो उसका मतलब क्या है एफ डैश एक्स पॉजिटिव हो गया। This implies कि एफ एक्स क्या हो गया, is increasing अगर एक्स वन से बढ़ाए तो, ये ठीक है, ये तो केस वन हो गया। केस टू में अगर एक्स नेगेटिव हो जाए, ठीक है, तो फिर एफ डैश एक्स में क्या हो गया, x raise to power twenty minus x raise to power seventeen plus x raise to power twelve minus x raise to power seven plus x square minus x plus one. अगर एक्स नेगेटिव हो जाए तो ये पॉजिटिव हो जाएगा और पावर जो है वो एक्स के नेगेटिव हो जाएंगे। तो अब इसमें क्या है कि अगर तुम इस पूरे एक्सप्रेशन को देखोगे, इस पूरे एक्सप्रेशन को, तो इसमें ऑड पावर पहले से नेगेटिव के साथ ही आ रहा है, तो ये नेगेटिव और ये मिला के पॉजिटिव हो जाएगा, तो फिर ये पॉजिटिव, फिर ये नेगेटिव और ये मिला के पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव है, फिर ये पॉजिटिव। कहने का मतलब क्या है कि सारे टर्म फिर पॉजिटिव हो गए बाई चांस। तो उसका मतलब क्या है कि अगर x zero से छोटा है तो भी फंक्शन f क्या है, is increasing है। ठीक है, अब केस थ्री बचता है कि अगर x मान लिया जीरो और वन के बीच में, ठीक है, तो f dash x is equals to x raise to power twenty. अगर x zero और वन के बीच में है तो x का कोई भी पावर लिखो वो पॉजिटिव ही आएगा, ये ठीक है। बस जीरो और वन के बीच में क्या हो जाएगा कि जो x का बड़ा पावर आएगा उसका वैल्यू छोटा हो जाएगा। एक्स स्क्वायर और एक्स क्यूब में एक्स क्यूब छोटा होगा अगर जीरो और वन के बीच में मैंने कोई भी नंबर लिया, तो फिर उसमें क्या हो जाएगा कि एक्स रेज टू पावर ट्वेंटी और एक्स रेज टू पावर सेवनटीन दोनों पॉजिटिव तो होगा, but x raise to power twenty छोटा होगा एक्स रेज टू पावर सेवनटीन से, तो मतलब ये टर्म नेगेटिव होगा।
तो इस वाले केस में हमने क्या किया कि ऐसे क्लब करने की बजाय ऐसे क्लब कर लिया। वन माइनस एक्स, एक्स तो एक से छोटा है तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। एक्स स्क्वायर और एक्स रेज टू सेवन में एक्स स्क्वायर में पावर छोटा है तो उसका वैल्यू बड़ा होगा, तो ये फिर डोमिनेट कर जाएगा, फिर ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये भी पॉजिटिव हो जाएगा, ये एनीवेज पॉजिटिव है, तो इस बार भी क्या आ गया, positive. This implies f dash x अगर ग्रेटर देन जीरो है तो उसका मतलब क्या है कि एफ एक्स इज इंक्रीजिंग। ठीक है, तो हमने पूरे एक्स एक्सिस को तीन पार्ट में डिवाइड किया, तीन पार्ट में, तीनों पार्ट में पॉजिटिव आ गया ये। ठीक है, पॉजिटिव आया, इस चीज़ का जो एक्सप्लेनेशन था वो अलग अलग था, बट आया तो पॉजिटिव, सही है। अब अगर पॉजिटिव आ गया तो this implies f is entirely increasing function, ठीक है।